भैया जी प्रणाम और आपको बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ। आपका एक वीडियो देखा था जिसमें सिर दर्द और बुखार बुखार के बारे में बताया था तो मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा सर दर्द हो रहा था और मुझे भी बहुत ज़्यादा सर दर्द हो रहा था दो तीन दिन से। तो आपकी जो वीडियो में काढ़ा बताया गया था, जैसे आपने विधि बताई थी, उसी तरह से मैंने वो काढ़ा बनाया और मेरे हस्बैंड का और मेरा सर दर्द बिल्कुल ठीक हो गया कुछ ही देर में। तो वो विधि ऐसे थी कि एक गिलास पानी लेना है, उसमें एक चुटकी सौंठ डाली, एक चुटकी आपका दालचीनी डाला दो तीन लौंग डाली और अजवाइन डाला एक चुटकी और एक चुटकी मैंने हींग उसमें डाला। वो सब डाल के मैंने पानी को अच्छे से उबाल लिया, आधा रहने तक उबालती रही। उसके बाद मैंने उसमें थोड़ा नमक डाला, थोड़ा सा उसमें मैंने गुड़ डाला। ये सब डालने के बाद आ, मैंने भी पिया और मेरे हस्बैंड को भी दिया मैंने। थोड़ी क्वांटिटी मैंने डबल कर ली थी तो हम दोनों ने पिया और कुछ ही घंटे में हमारा सिर दर्द हो गया। और दूसरा, मेरी बेटी को बहुत खांसी हो रही थी तो आपने एक नुस्खा बताया था कि अदरक का रस निकालना है। जैसे मैंने मेरी बेटी के लिए किया था तो मैंने आधा चम्मच अदरक का रस निकाला था, आधे से थोड़ा कम ही था। और उसमें उस रस को मैंने पहले थोड़ा सा गर्म किया कटोरी में डाल के, उसके बाद गैस बंद कर दिया। गैस बंद करने के बाद एक चम्मच मैंने उसमें शहद मिला दिया और वो बेटी को दिया, उसको भी रात में खांसी हो रही थी और यही दिया बस मैंने। ये देने के बाद उसकी खांसी कम हो गई, मतलब रात को तो उसको बिल्कुल भी खांसी नहीं हुई, दिन में थोड़ी देर बाद हो, थोड़ी थोड़ी देर बाद होती है कई बार, पर ऐसे रेगुलर नहीं है। और दूसरा मैंने उसकी चेस्ट में लहसुन वाला तेल बनाया हुआ है मैंने, वो लगाया, हाथ पैरों में लगाया और ये सब देने के बाद तो मुझे काफ़ी फ़र्क लगा बेटी में। और साथ में उसे भी मैंने वही वाला काढ़ा दिया जो मेरे हस्बैंड और मैंने पिया, बस उसके लिए मैंने नमक और गुड़ नहीं डाला था। तो मैं सबसे विनती करती हूँ कि हॉस्पिटल जाने से अच्छा आप अपना घरेलू उपचार करें और अपनी प्राकृतिक औषधियों का यूज़ करें, हॉस्पिटल के चक्कर लगाना बंद करें। अगर आपको अपनी आगे की जनरेशन, आगे की पीढ़ी को दवाई मुक्त रखना है तो कृपया अपनी घर की औषधियाँ यूज़ करें। वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।